सोशल मीडिया पर जैन समाज के सबसे लोकप्रिय Jain news channel channel Mahalaxmi की ओर से आज का दिन कहते हैं विजय दशमी का दिन, विजय करने का, रावण को अपने अंदर के रावण को मारने का। पुतले जलाने से कुछ नहीं होगा। आज हर गली गली में रावण है, गली गली में रावण दिखता है। वो तो उसने तो माता सीता का हरण किया था और आज तो क्या क्या होता है, उससे बहुत कुछ ज़्यादा होता है। घर घर के पास रावण दिखता है। आज उनका नाश तो अपने दस, कहते हैं दशमी, दस विजय पर करनी है आपको। किन छह पर? पांच इंद्रिय हैं आपकी, एक मन है, छः और चार कषाय हैं। चार कषाय को मिटाइए, पांच इंद्रियों पर और एक मन पर, उस पर लगाम बांधिए, आपकी विजयदशमी मानी जाएगी। पर अब शुरुआत करते हैं अमित शाह जी के साथ। चुनाव आ गए हैं, तैयारी शुरू हो गई है। प्रधानमंत्री हो, मंत्री हो, कोई भी हो, आजकल सब जगह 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 साधु संतों के पास, मंदिरों के अंदर, मस्जिद गुरुद्वारों के अंदर, सब जगह अब माथे टेकने की काम हो गया, क्योंकि जितने उद्घाटन थे, फीते काटने थे, वो सब खत्म हो गया, अब नहीं काट सकते। अब मंदिरों में दर्शन करने के लिए शुरुआत हुई। ये देख रहे हैं माँ दंतेश्वरी के छत्तीसगढ़ के मंदिर की बात हो रही है, अमित शाह जी की। एक तो यह समझ अभी तक नहीं आया कि अमित शाह जी जैन हैं या नहीं। बार बार होता है जब कहीं हिंदू की बात होती है तो कहते हैं मैं जैन है, जब जैनों की बात होती है वो कहते हैं मैं हिंदू नहीं, मैं हिंदू हूँ, जैन नहीं हूँ। यानी जैनों को तो बीच में कस के रख दिया है। अगर वह जैन होते तो आज गिरनार जैसी फजीहत जैन समाज के नहीं होती। उन्होंने जो वादा 2006 में किया था लाल मंदिर के अंदर, दिल्ली के अंदर, शायद वह अब तक पूरा कर लिया होता। तब वह गुजरात के गृह मंत्री थे, आज पूरे देश के गृह मंत्री हैं। पर हाँ, इनके बारे में आज बड़ी अजीब बात हुई। ये देख रहे हैं आप, 16 अक्टूबर के दृश्य देख रहे हैं जब उन्होंने माता दंतेश्वरी के मंदिर में दर्शन किए थे छत्तीसगढ़ में। जैनों के लिए तो तकलीफ ये बात है कि हमारे यहाँ उल्टी बातें करते हैं। छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री ना bhupesh patel जी, इन्होंने पता क्या कह दिया कि अमित शाह तो जैन है और जैन ईश्वर को मानते नहीं है। क्या कहा? मानते हैं क्या? बस इससे सवाल तो है कि जैसे जैन नास्तिक हैं, आज जैनों के बारे में जिसकी कोई खोपड़ी में घुसता है वह अपनी बात वैसे ही कह देता है। गजब की बात है कि जैन ईश्वर को नहीं मानते हैं। जैन के अंदर 24 तीर्थंकर हैं जिनको सब मानते हैं। 33 करोड़ देवी देवता को नहीं कहते हम, लेकिन 24 तीर्थंकरों मानते हैं। वैदिक और श्रमण संस्कृति के बारे में हर कोई जानता है। नास्तिक नहीं, आस्तिक हैं। अफसोस होता है कि जहां मर्जी जाओ जैनों के बारे में जैसी मर्जी बात कह दो मुंह से। इतने बड़े जग-, जगह पर बैठकर प्रतिष्ठित होकर अभी कुछ दिन पहले आचार्य श्री विद्यासागर जी मुनिराज के दर्शन करके आए हैं आप, और उसके बाद यह शब्द बोल देना, क्या हम जो नेताओं के जो होते हैं साधु हो जाते हैं केवल दिखाने के लिए, उनका आशीर्वाद लेने के लिए कि जीत के आशीर्वाद मिल जाए, पर दो उनके बाद उसी धर्म पर चोट करते। सुनिए बघेल जी ने क्या कहा था, एक बार आप सुन लीजिए। कम से कम इतना तो ध्यान रहे कि जब भी हम कुछ बोलें संयमता से, जानकारी से बोलें, अधूरी जानकारी में कभी ना बोलें। नीम हकीम हमेशा आधी जानकारी से खतरे जान ही होता है। सुनिए जरा।
जी जैन है और जैन में वो तो वैसे ना मतलब वो ईश्वर कहाँ मानते हैं। पिताजी जैन है। और जैन में वो तो वैसे ना मतलब वो ईश्वर कहाँ मानते हैं।
जैन समाज पर जगह जगह से विभिन्न रूपों में बार बार चोट हो रही है। अब यह लेख देखिएगा, इसमें क्या लिखा है? पहले कॉलम में सबसे नीचे लिखा है जैन धर्म के बारे में, MAHAVIR स्वामी जी के बारे में कह रहे हैं। MAHAVIR स्वामी जी ने जैन धर्म की शुरुआत पता क्यों करी थी? कि उन्हें मालूम चला कि हिंदू धर्म सुधरने वाला नहीं है, इसलिए उन्हें एक नए धर्म जैन धर्म की शुरुआत कर दी। गजब के विद्वान होते हैं, गजब की जानकारी होती है, गजब के मीडिया होता है, पता नहीं होता सर पैर क्या बात कर रहे हैं। जैन धर्म की शुरुआत तो इन्होंने नहीं की, श्रमण धर्म की शुरुआत तो प्रथम तीर्थंकर आदिनाथ भगवान ने इस युग में, जो कि अनादि निधन परंपरा है, श्रमण धर्म की चलता आ रहा है अनादि रूप से, पहले भी चल रहा था, आगे भी चलेगा। इस तरह मत कहिए, बार बार इस तरह गलतियां जो होती हैं इसी से हमारी जानकारी में, क्योंकि हम इस बात को काटते नहीं हैं, हम कहीं बताते नहीं हैं कि सच्चाई है, बार बार बताइए ना गलती मिलती है, बार बार रोकिए, आपको बताएंगे कि भगवान बुद्ध से तुलना करते हुए उन्होंने किस तरह की, आगे एपिसोड में वही बताएंगे किस तरीके से आज बौद्ध धर्म के अंदर हमारे बारे में किस तरह की भ्रांतियां शिक्षा के अंदर पढ़ाई जा रही हैं, जो आई ए एस के पढ़ते हैं बच्चे पढ़ते हैं उन कंप्यूटर में क्या क्या पढ़ाया जाता है वही बताएंगे। पर यह देख लीजिएगा, इस तरह के लेख छपेंगे तो क्या होगा कि MAHAVIR स्वामी ने हिंदू नहीं सुधरे इसलिए नए जैन धर्म की शुरुआत की थी। चलिए अब आज आपके पास बात करते हैं, आज जीवन की बात करते हैं, जियो और जीनो की बात करते हैं। पच्चीस सौ पचासवें निर्वाण महोत्सव MAHAVIR स्वामी चलने वाले आज वह देखिए गौशाला में, ये औरंगाबाद की देख रहे हैं आप, आदिनाथ तीर्थ के पास जो है ये गौशाला। आचार्य श्री guptinandi जी ने आपको बारंबार नमोस्तु। उन्होंने कहा कि तुम बहुत ज़्यादा तीर्थ के बारे में बोलते हो, कभी इनके बारे में भी कुछ बोलो। महाराष्ट्र में इस बार बहुत कम बारिश हुई है, जगह जगह पशुओं के लिए चारे की बहुत दिक्कतें आ रही हैं। मौसम में जब चारा नहीं बन पाता है तो तकलीफें बहुत होती हैं। इस adinath goshala के अंदर लगभग सौ पशु गायें हैं इस समय। पहले तीस चालीस थी, लेकिन अब कुछ गांव वाले जो होते हैं जहां वह नहीं कर पा रहे हैं तो वह यहाँ आके गांव को दे जा रहे हैं कि कम से कम उनका जीवन यापन हो सके। आचार्य विद्यासागर जी मालूम मालूम है, जब वो बचपन में बहुत छोटे थे ना, तो उनको बहुत एक गंभीर बीमारी हो गई थी, बहुत गंभीर, बहुत कुछ इलाज किए, नहीं हुए, नहीं हुआ, नहीं हुआ। तो पता किसी ने बताया कि यह इलाज इस तरह नहीं, इन्हें गौ माता का दूध पिलाओ, और कहते हैं उससे वह बीमारी दूर हो गई थी। और उस गौ माताओं के उस एक कहते हैं उस कर्ज को आज भी फर्ज के रूप में सतहत्तर साल बाद भी उसी तरह निभा रहे हैं। कितनी गौशाले खोल चुके हैं एक सौ चालीस के रूप में, इतनी ज़्यादा है। और इसी तरह से यहाँ पर देखिएगा एक गौशाला, ये guptinandi जी महाराज जी ने जो बारे कह रहे हैं कि यहाँ पर चारे की व्यवस्था है, औषधि, डॉक्टर बाकायदा आता है रोज चेक। पता है यहाँ पर कैसी सी गायें हैं, गजब की है। एक गाय की ऐसी है बेचारी जिसके कान नहीं है, पूंछ नहीं है, पेट का भी चीरा लगकर लगे हुए हैं उसके ऊपर, कि उस पर भी टाँके लगाए गए हैं। कहा गया बचपन में थी तो कुत्तों ने उसको नोच खाए थे, उसके कान और पूंछ तक हालत की कितनी। इस तरह के कई पीड़ित गायें भी यहाँ पर रखी गई हैं, सबका इलाज किया गया है। कुछ गायें दूध देती हैं जिनसे आहार की व्यवस्था भी की जाती है।
गौ माताओं के इस गौशाला में सहयोग कीजिएगा। हर जगह हमें जीवन यापन देती है, कई रूप में गाय को पूजा भी जाता है। अरे जी और जीनों के रूप में इस तरह सहयोग देते हैं तो कहते हैं कुछ कल्याण के काम में आगे हाथ बढ़ाते हैं। अभी कुछ दिन पहले मोहन भागवत जी आरएसएस प्रमुख जो है ना, दर्शन करे आए डोंगर में आचार्य श्री, बहुत दिनों बाद दिखा रहे हैं संत शिरोमणि आचार्य श्री विद्यासागर जी महामुनि राज के दर्शन करने आए। कुछ बातें हुई भारत के बारे में, बातें हुई, और भी कई चर्चाएं हुई, गुरुकुल के बारे में चर्चाएं हुई, और भी कई तरह से किस तरह से हम देश की राष्ट्रीय नीतियों में सुधार कर सकते हैं, किस तरह पाश्चात्य सभ्यता से हम अपनी पूर्व सभ्यता में, अपनी भारतीय संस्कृति में आ सकते हैं। ये दर्शन कीजिएगा। जब ऐसी चर्चाएं होती हैं तो इसके असर दूर तक दिखाई देते हैं। एक बार और गुरुवर जब चलते हैं, विहार करते हैं दर्शन करने, लोगों को पग पगारने के लिए नतमस्तक हो जाते हैं। देख रहे हैं आप pratibhasthali की छात्राएं, यह दृश्य बहुत गजब का है, जिसने देखा आनंदित हो गया है। किस तरीके से नतमस्तक हो जाते हैं जब गुरुवर जाते हैं, कहते हैं बस उनके चरणों की रज के पास बस मस्तक लग जाए और अपने जीवन धन्य हो जाए। यह दृश्य देख रहे हैं, एक कारवां सड़क के दोनों ओर और गुरुवर बीच से जाते हुए दर्शन करते हुए नमन नमन नमन, नमोस्तु भगवान, नमोस्तु नमोस्तु नमोस्तु। फिर मिलेंगे आपके साथ नई जानकारी के साथ। सादर जय श्री।